आज मैं आपके साथ चेले चिकन के रेसिपे शेयर कर रही हूं विकुल रेस्टोरेंट स्टाइल और बहुत सिंपल रेसिपे जो इंशाला आपको ज़रूर पसंद आएगी आप न्यू है तो प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिगा तो चलिए बनाना यह मैंने 800 ग्राम पोल्लेस चिकन लिया है इसमें मैंने एक लैक पीस एड़ किया है क्योंकि मेरी पेटी को बहुत पसंद है तो चलिए इसका समान देख लेते हैं इसमें क्याके डालना है यह आधा चमच इसमें हम नमक डालेंगे नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिक रखिएगा आधा चमच लाल मिर्च पॉर्डर और एक टेबल स्पून यानि एक बड़ा चमच कॉण फ्लार और एक बड़ा चमच ही इसमें हम मैदर डालेंगे और एक चमच यानि छोटा चमच लसो नदरक का मिक्स हुआवा पेस्ट आई है और यह हमने एक चमच विने कर लिया है यानि सिर्का और दो पिंच के करीब ही हमारा फूड कलर है अगर आप फूड कलर नहीं डालना चाहते तो आप कश्मीरी लाल मिर्च टाल सकते हैं इसमे हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे इतने अच्छे से हमें समान इसमें मिक्स कर लेना है ताकि इसमें चिकन पर सारी कोटिंग हमारे मसालों के अच्छे से हो जाए भॉत अच्छे से से इसे हम इस मसालो को अच्छे से मिला देना है और यह आप्यों पर डिबेंड करता है कि आप इसे रेस्ट के लिए कितनी देर रखेंगे महलें तो एक गंट के लिए रखूंगी इसे अब कवर करके एक गंट के लिया है और यह प्यास भी मैंने बड़े साइज का ही लिया है इसके पीच का जो हिस्से है वो हमने छोटे-छोटे जो हिस्सा बस जाता है उसे भी हम मसाले में ही यूज करेंगे बेस्ट नहीं करेंगे यह देखिए एक शिमला मिर्च मैंने छोटी-छोटी काटी है बहुत यह जैसे ओमलेट कट होता है ना प्यास इसी तरह से और एक मीडियम साइज के प्यास को भी मैंने ओमलेट कट काट लिया है और इसी में वो प्यास हमने अट कर लिया जो इसके बीच का हिस्सा बचा था यह देखिए दो मिर्च है यह लेकिन यह मोटी मिर्च है यह इस पे तीखी नहीं होती तो इसलिए यह ज़्यादा लग रही है आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखेगा मिर्च और यह ए अब यह एक चमच हमने यानि बड़ा चमच कॉन फ्लार कर लिया है इसका हमें स्मूथ सा पेस्ट पना लेना यानि पतला सा इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पेस्ट को तयार करके हम एक साइड रख लेंगे इसका यूज में आपको बात में बताती हूं कि कहां पर करना है यह ऑइल कर लिया है इसमें हम चिकन फ्राइ कर लेंगे चिकन हमें गोल्डन फ्राइ करना है ऐसे तो आप इसे अगर बॉनलेस आपके पास चीकन नहीं है तो विद बॉन भी बना सकते हैं और यह देखिए इसका पेस्क जो बचा इसमें बहुत सारी फ्लेवर है इसका भी यूज मैं आपको बात में बताऊंगी कि कहां पर करना है और कैसे करना है जब एक साइड से फ्राई हो जाएं तो इसे टर्ण कर लेंगे गोल्डन प्राउनी हमें इसे फ्राई करना है मीडियम टू हाइफ लेम पर हम इने फ्राई करेंगे देखिए बस अब इस तरह का हमें कलर चाहिए अब हम इने निकाल देंगे इसमेंसे चलिए अब दूसरा काम देख लेते हैं हमें क्या करना है यह एक पगोने में मैंने आधा कप के खरीब आईल लिया है यह सरसो का तेल है आप जो भी आप डिफाइंड यूज करते हैं आप उजी ले लीजिएगा इसमें हम पहले लेस्टरक टाल देंगे और इन्हें हलक ऐसे सौटे करेंगे अब इसमें हर इमिर्च टाल देंगे कुछ-कुछ सेकिंड्स के लिए हम इने सौटे करेंगे अब इसमें हम कटे हुई शिम्ला मिर्च और प्यास डाल देंगे जो हमने बहुत बारी काटे है इसे डालने से बहुत अच्छी और टेस्टी ग्रेवी तयार होती है यह हमने एक चौथाई चम्मच अजीनो मोटो लिया है आधा चम्मच सोया सॉस है और एक चम्मच चिली सोस है आधा चम्मच हमने बिने कर लिया है और आधा चम्मच ही इसमें हम नमक डालेंगे क्योंकि नमक हमने चिकन में भी डाला है और दो टेबल स्पून इसमें वरके हम टमाटर सोस डालेंगे यानि टमाटर केचप अब ये देखे जो हमने बताया था आपको कि इसका होव हम इसमें टाल देंगे पानी मिक्स करके जो हमारा चिकन का मसाले बचेते इसमें काफी फ्लेवर होता है अब इसमें हम शिम्ला मेर्च और प्याजे एड़ करतेंगे और हाई फ्लेम पे इसे फटाफट से भूनना है क्योंकि चाइनिस डिशिस जो होती है वो हाई फ्लेम पर ही बनती है अब इसमें हम चिकन एड़ कर देंगे चिकन काफी हद तक हमारा गल चुका था फ्राइ करते हुए खुब अच्छे से इसे भून लेंगे हम ताकि मसालों के इसमें चिकन में भी आ जाया इसमें टमाटर सॉस इसमें हमने टेस्ट किया तो कम लगा इसलिए हम टमाटर सॉस और डाल दिया है यह कॉन फ्लार है जो हमने पानी मिलाया था कॉन फ्लार में हो डाल देंगे इसे बहुत अच्छी सी ग्रेवी बन जाती है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है अब हम इसे ढख कर सिम फ्लेम पर 5-7 मिनट तक पटने के लिए रख देंगे अब देखे 5-7 मिनट हमारे हो गया है और बहुत अच्छे से हमारा चिकन भी पक गया है चिकन भी चरिकर लिते हैं वैसे तो गरम हो रहा है बहुत लेकिन चिकन हमारा बहुत अच्छे से गल गया बस अब हम इसे डख देंगे और सर्फ करने के लिए तयार है बस हमारा सालन मुझा शाशा खर देते हैं आज से बिल्कुल रेस्टरेंट स्टाइल बनाया है हमने चिली चिकन और इंशालला आपको ज़रूर पसंद आएगा अगर आप न्यू है तो प्लीज मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा आपकी मॉटिवेशन के हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और कमेंट बक्स में बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी ऐसे आप जब ट्राइ करके देखेंगे इसके टिस्ट का तो आपको अंदाज़त अभी होगा इंशालला मैं फिर कोई नई रेसिपी लेकर आऊंगी दुआ में आप ज़रूर याद रखेगा और प्लीज मेरे फेस्बुक पेज को लाइक कीजिए फॉलो कीजिए इंस्टा पर मुझे फॉलो कीजिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी बत बुलिएगा और बैल आइकन पर तो ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि आपको मेरी नौटिफेकेशन टाइम पर मिलती रहे और प्लीज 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 हमें आपके मॉटिवेशन के आपकी दुआ की बहुत जरूरत है इंशालो मैं फिर कोई नई रैसिपी लेकर आऊंगी अल्ला हाफिज